जूद दो और अवैद पबों पर कारवाई की है जिने बुर्डोजर की मदद से गिरा दिया किया है जिन पब पर कारवाई की गई वे अवैद अतिक्रमट पर बने हुए थे इसके साथ ये पूरे नगर निगम ने शहर के अन्य सभी पब मालिकों को नोटिस बेजने की त्या पूरे हिट एंड रन हाई प्रोफाइल केस में जार्च जैसे जैसे आगे बढ़ रही है जौकाने वाले खबरों का परदाफाश हो रहा है पूरे हिट एंड रन केस में अब अंडर वर्ड कनेक्शन भी सामने आ रहा है जिस रहिश जादे 17 साल के नावालिक ने अपनी पोर्शे कार से 24 साल के एक लड़के और एक लड़की की जान ले ली उसके दादा का भी आपराधिक रिकॉर्ड रहा है उनका कनेक्शन अंडर वर्ड डौन छोटा राजन से रहा है सूत्रों के मताविक आरोपी नावालिक के दादा सुरेंद्र कुमार अगरवाल ने अपने भाई से संपत्ति विवाद में अंडर वर्ड डौन छोटा राजन की मदद ली थी आरोपी के दादा सुरेंद्र अगरवाल का अपने भाई आरके अगरवाल से कुछ संपत्यों को लेकर विवाद चल रहा था इस मामले में सुरेंद्र अगरवाल ने छोटा राजन को सुपारी दी थी इसके बाद छूटा राजन के कुछ गुर्गों ने आरके अगरवाल को धमकी देने भीजा इस दोरान आरके अगरवाल के दोस्त अजय भोस्रे पर फाइरिंग भी हो गई इस मामले में नावालिक आरोपी के दादा को आरोपी बना कर केस दर्जु किया गया था कनेक्शन हो अभी पूरी तफ्तिश होगी और सब तरीके से जो भी उनके काम होंगे कारवाईया होगी हर चीज के उपर पुलिस कारवाई करेगी शायद यही वज़े है कि रसूखदार परिवार से आने वाले नावालिक आरोपी को कानून का डर नहीं था इसलिए पहले उसने बेधड़क पब में जाकर हजारों रूपाई शराब में खर्च किये और उसके बार तेज रफ्तार कार चला कर दो जिन्दगियों को रौक दिया और जब उसे पकड़कर पुलिस थाने ले जाया गया तो पुलिस स्टेशन में वी वी आईपी ट्रीटमेंट दिया गया आरोपी के लिए पिज़ा और बिर्यानी ओर्डर की गई पंद्रा घंटे में ही जमानत मिलने के बाद पुलिस कारवाई पर सवाल उठ रहे हैं महराश्ट पुलिस ने आरोपी को जुएनाईल की जगह बालिक की तरह ट्रीटमेंट की अपील की है इसले कर आम लोगों का गुस्सा ऐसा है कि आज कोट में पेशी के दौरान एक संगठन ने आरोपी के पिता विशाल अगरवाल पर स्याही फैकने की कोशिश की इस बीच पुणे नगर निगम ने अवैद पप पर बुल्डोजर चलाया है पुणे के पौश इलाके कोरे गाउं पार्क में अवैद तरीके से बने पब तोड़े जा रहे हैं पुणे के जिस पब ने नावालिकों को शराब परोसी उस पर एक्शन हुआ लेकिन देश के कई शहरों में नावालिकों को धडलले से एंट्री दी जाती है और शराब परोसी जाती है इसका CNN News 18 ने परदाफाश किया हमारे कैमरे पर कौनॉट बेस हजखास के कई पब स्टाफ ने कबूल किया कि वो 25 साल से नीचे के युवाओं को शराब परोस्ते हैं